नमस्कार इस्ट्रेट बस नियूज में आप सभी दर्सकों का स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ प्रतिमा साथ आएए बढ़ते हैं आज की खबर की और कहते हैं जोडियां उपर से बनती हैं ऐसे में दुल्हा भारत का हो और दुलहन साथ समुञुन्दर पार फ्रांस जैसे आधुनिक देशगी हो तो इस बात पर यकीन हो ऐसी ही एक जोड़ी बनी है जिसमें दुल्हा ठेट कुराबर और दुल्हन फ्रांस की है शादी मध्य प्रदेश के सीहोर में पूरे हिंदू रिती रिवाज के साथ भी धराती यानि दुल्हन के फिरंगी नाते रिस्तेदार भी परंपारिक भारती भेस भूसा में बने ठने नजर आए भारती रिती रिवाजो का उन्होंने खुब आनन लिया आप भी देखे इस वीडियो को किसी की भारती रि countlessष बने खुब आए रिती ररिंग और आए याल आए खुब आए खुबू आए खरे किसी की बने गपOnce फ़ आए खए खबू आए खबू आए श्यां से हुब आए , जिती बने रिती नायुकरा बमें, मतसजा उन्हों को तुम्दर प्रतिछाहि जग मगात मनी खंबन माहि राम सिया सुंदर प्रतिछाहि जग मगात मनी खंबन माहि बना हुमा दनरत धरी रूपा देखत राम पिहाओ अनूपा तो क्या बोलेगे सुभी आसंएकर स्री राम जे राम जे राम जे राम जे राम जे राम जे राम पंडी जी उनको तो बोलने दो तीसरी प्रतिग्यात अपने यक्तित्व को मिलाकर अपने नए जीवन की स्रस्टी का निर्मान करता हूँ जिस प्रकार में अपने सरीर का धिहान रखता हूँ उसी प्रकार से आज से अपनी धर्म पत्नी कि आज से धर्म पत्नी को पालन करूंगी पती के प्रती कभी कपट या दुराव करूंगी अपने पती के प्रकती में जीवन के वितास में योगदान देती रहूंगी आपको शुकार है शुकार है शुकार है हुई चोथी प्रतिग्या है स्रद्दयाम पल्यास्यामी धर्म पती उरतंपरम आम पत्नी में पत्नाम अहम प्रवर्थी अलक्ष्विर में लश्यताम पामने हुँ यसिस्वन मात्रीनों जन्म संसार दंधनाखो मि मुझ्यते नमस्तश्में करे इसके में रुट भामने स्कार्ण LU कि यह बताएं किया नाम है आपको मेरे नाम निले शेकरवाल इलेशी में देख रहा हूं कि गोटन ग्रेसेस में आप लोग शादी का बड़ा इंजुआई कर रहा है और यह आपको रिलेशन वाल में शादी है इसमा देख रहा है कि जो दुलन है वो फ्कान से आई है तुला जैवो दर सिंगर पुरावरते हैं कैसी अनुबूती हो बहुत सुखद अनुबूती है पहली बार ऐसा जीवन में देखने को मिला है एक जिसको कह सकते अंताराश्टी विवा है यह जिसमें कई देशों के लोग आये इसमें कितने फैमली के लोग थे हैं इनके नाम क्या है बहु का नाम है और यह बैसिकली फ्रांस को बिलॉंग करती है रेती गनाडा में है और उनका जो नेटिव पैलेस वगेरा इटली वगेरा में भी है तो एरोप के भी कई देशों के लोग है और कनाडा के तो हैं उनके साथ को प्रण गरोग आई तो जैसे आपने देखा कि हिंदू संस्कृति हमान मनाई गई उसमें कितना इंवाल्ट है मैं के सकता हूं अगर अविकुल कमशब्दों में बोलूं के हमारे घरों में जो होती है शादियां जिसमें जित्ती संस्कृति का पालन अपन करते हैं उससे दुगनी अगर अपन कैसा सब कुछ उनोंने अभी से छोटी रस्म होती है उसका भी पूरा प्रापर इवेंट के द्वारा ध्यान रखा अब उनने डालर महीं मांगे थे दो आजार डालर अब दूले में अब क्या दिया है क्या नहीं अब इसमार नहीं था मतलब जो पहले शादी के जो बचन गये बचन हुए हैं वो वी उसमें पूरा उन बचनों को राम चरीत मानस की चुपाईयों के साथ सामार यूज किया गया था और फेरे भी पूरे मुजिकल हुए पहरे पहरे संस्क्राप में पले गाए उसके बाद उसका पूरा मिनिंग बताके और फिर बहु को भी पूरा अंग्रेजी में जो सासुमा सुरू में आर्ती करती है वो आर्ती करना हो या दुलन की भावी जो नाक पकड़ती है दूले की वो सारी जो भी एक चोटी-चोटी रसमें हो तो बहुत बड़ी अनुहों कर रहा है थे क्योंको कभी कामी नहीं पड़ा था सारे जो भी एक मालवा का जैसे अपने जो ठेट भोजा ने दाल वाफले का और बाजरी का किछड़ा हुआ मक्का की रोटी और उसके अलावा मतलब एक मिर्ची का कूटा से लेके अचार वो जो वाकी जो खाना होता है रेगूलर यह आपके जीवन में शादी अब अनुहो यह फ्रांस पढ़ने गाय थे और वही पर फ्रांस से पढ़ने और यह नाई थी ते साथ में पढ़ते थे उहीं की मुलाकात हुई और बुलाकात प्यार में बदल गई वो बहुत ही ज्यादा सिंपल एकड़म सरल सबसे मिक्स अप होने वाली मतलब उनको देखके कहीं से कह आई नहीं ही लग रहा था कि एतनी दूर से आ एं और मतलब ौ। सब से बहुत अच्छे से मिलके बात कर दो अपकी बैथ भी आप Bye-Dee वचन का मीनिंग बताया उनको उसके बाद वचन का मीनिंग समझ के उसे देश दुनिया की खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रिए स्ट्रिट वस यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें धन्यबाद